एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग कैसे अपनी स्टडी में थ्री आवर्स इंक्रीज कर सकते हैं अपनी तैयारी के लिए। ये सारी बातें मैं आप लोगों को पिछली वीडियोस में थोड़ा-थोड़ा करके बता चुका हूँ। यहाँ पर मैं पूरी स्ट्रैटेजी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगा। आप लोगों को बता दूँ कि कभी भी अपने आप को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। एक इंसिडेंट है मेरी लाइफ का 2013 का, मेरी लाइफ का पहला गवर्नमेंट जॉब के लिए फॉर्म था और मेरी एक मैंने खुद को ऑटो सजेशन दिया था। मींस ऑटो सजेशन का मतलब ये होता है कि जो हम अकेले में अपने साथ बातें करते हैं उन्हें हम ऑटो सजेशन कहते हैं। अब हम मैं क्या सोचता था कि मुझे जो पोएम्स हैं, पोएम्स मुझे कभी याद नहीं होती हैं। मैंने खुद के लिए ये बात सोच ली थी। इसका मुझे बहुत बड़ा लॉस ये हुआ कि जो कट ऑफ थी वो थी आपकी सेवेंटी और मेरे जो मार्क्स आए थे वो आए थे सिक्सटी नाइन पॉइंट फाइव। सोचिए पॉइंट फाइव से मेरा सिलेक्शन रह गया था। तो कभी भी खुद को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। और बड़ी बात यह है कि जब मेरा वहाँ पे सिलेक्शन नहीं हुआ, क्योंकि मैं वहाँ पर मैंने पोइट्री सेक्शन से मैं कुछ नहीं सुना पाया, तो कहीं ना कहीं इंटरव्यू में मेरा जो एक एक्सपीरियंस था वो गलत हो गया और मेरा सिलेक्शन रुक गया, सिर्फ इस बात से क्योंकि मैं खुद के लिए सोचता था कि मुझे आ, शायद पोएम्स कभी याद नहीं होती है। जब मैं घर पे आया और मैं थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटेड था और मैंने क्या किया कि घर पे बैठ के ट्राई किया कि देखते हैं कितनी याद होती है। मैंने ट्वेंटी प्लस पोएम्स याद कर ली थी इंग्लिश लिटरेचर में। तो कहीं ना कहीं कई बार हम अपने लिए खुद ही लिमिट लगा लेते हैं कि मुझे, मैं हिस्ट्री में ठीक नहीं हूँ, मैं जियोग्राफी में ठीक नहीं हूँ, या मैं इस सब्जेक्ट में ठीक नहीं हूँ। तो आप लोगों को क्या करना, अपने लिए कोई लिमिट कभी नहीं लगानी है। मैं खुद के बारे में कहूँ तो आज की डेट में मैं आप लोगों को जियोग्राफी पढ़ाता हूँ। जियोग्राफी मेरा सब्जेक्ट नहीं रहा है, लेकिन जियोग्राफी में मुझे आज की डेट में अच्छा खासा, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि बहुत बेहतरीन, बट बहुत अच्छा खासा, यहाँ तक कि मेरे जो एग्ज़ाम्स निकले हैं या पिछले जितने भी स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम निकले हैं वो इसी बेस पे निकले हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि अगर आप लोग कभी अपने पर लिमिट ना लगाएं तो आप लोगों के पास बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं। patwari या लेखपाल की ही एक जॉब नहीं है। आप लोग अगर 21 से 30 साल के बीच में हैं तो खूब तैयारी कीजिए, आगे बढ़िए। अब बात आती है कि हम लोग तैयारी में आ, एक तो तैयारी है पढ़ पढ़ के स्टडी करना। तो मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग बहुत पढ़ते हैं लेकिन उनका एग्ज़ाम नहीं निकलता है, क्योंकि वो सिर्फ एक ही तरीका क्या कर रहे हैं, यूटिलाइज़ कर रहे हैं। ये इसी इसी तरह से है कि मैं अगर मेरे पास साइकिल है और मेरे पास कार भी है, बाइक भी है और मुझे कहीं जाना है और मुझे जल्दी भी पहुंचना है, और मैं क्या कर रहा हूं कि साइकिल ही चूज़ कर रहा हूं वहाँ उस डिस्टेंस तक पहुँचने के लिए। तो मैं ऑब्वियसली बात है कि मैं क्या करूँगा, लेट वहाँ पे पहुँचूँगा। तो आज की डेट में अगर हमारे पास में और हमारे पास में वेपन्स हैं, हथियार हैं अपने युद्ध लड़ने के लिए, तो हम क्यों ना उनका यूज़ करें और जल्दी से आगे बढ़ें। तो मोबाइल डिवाइस को कई लोग क्या कर रहे हैं, आ, मुझे एक्चुअल में मैसेज आए थे कि क्या हमें मोबाइल बिल्कुल यूज़ करना बंद कर देना चाहिए। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आप लोग मोबाइल को as a positive tool use कीजिए। आप हम मैं आपको एक और इंसिडेंट बताता हूँ कि जब हम लोग तैयारी कर रहे थे पिछले साल, तो उसमें हम लोगों ने ऑडियो वीडियो को बहुत एक्सटेंसिवली यूज़ किया था। हमारा जो ब्रेकफास्ट का टाइम होता था उसमें पंद्रह मिनट, आप चलिए मिनिमम मान के चलिए लंच पंद्रह मिनट और डिनर भी कितना हो गया पंद्रह मिनट। तो पंद्रह मिनट में आप लोग क्या कर सकते थे, आ, आराम से हम हमने मॉर्निंग के लिए क्या रखा हुआ था कि करंट अफेयर के हमने 500 500 एम सी क्यूज़, आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो बहुत सारे चैनल ऐसे हैं जो कि इस तरह की बड़ी वीडियोस बनाते हैं। तो हमने पंद्रह मिनट हम क्या करते थे मॉर्निंग में इसको यूज़ करते थे, सिर्फ करंट अफेयर सुनते थे ब्रेकफास्ट टाइम में। लंच टाइम में हमारा वोकेबलरी था, लेकिन आप लोगों के पास वोकेबलरी पोर्शन है नहीं, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप लोग हिंदी के एम सी क्यूज़ कर सकते हैं। हिंदी की बहुत सारी वीडियोज़ आप लोगों को मिल जाएंगी यूट्यूब पे, आप लोग उन्हें, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिए कि अपना जो एक प्लेलिस्ट बना लीजिए यूट्यूब पर, या अपना एक व्हाट्सएप अपने लिए ग्रुप बना लीजिए और उसमें सारे लिंक्स, जो लिंक्स हैं उन्हें रख दीजिए। क्यों? क्योंकि अगर आप एक बार यूट्यूब पे चले गए और आप ढूंढना शुरू करेंगे तो आपको नई नई चीज़ें मिलेंगी, आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, दो तीन दिन बैठ के पहले अपने लिए अच्छे से लिंक्स निकाल लेने हैं और फिर उन्हीं लिंक्स को बार बार स्टडी करना है, क्योंकि हर वीडियो में लगभग एक जैसा नॉलेज होता है। डिनर के टाइम में हम लोग फिर से करंट अफेयर को क्या किया करते थे, रिवाइज़ किया करते थे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि यूट्यूब का एक फीचर है कि अगर आपकी वीडियो थर्टी मिनट की है, आपको उसे क्या करना है, दस मिनट में ही देखना है, तो आप उसे टू एक्स पे स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं। और एक सीक्रेट ये भी है कि जब हम किसी वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड में सुनते हैं तो उससे हमें ज़्यादा लर्निंग होती है। आप ट्राई करना, वीडियो को 1.5 पे स्पीड बढ़ा के आप किसी वीडियो को सुनना, आपका जो अटेंशन होगा वो बढ़ जाएगा, आप वीडियो को इंफॉर्मेशन स्किप नहीं कर पाएंगे। अगर आप धीरे धीरे कोई बोल रहा है तो आप वीडियो को स्किप कर लेंगे। तो यहाँ से आप लोगों को क्या करना है, आ, एक तो ये जो पोर्शन है उसे आप लोगों को यूज़ कर लेना है। उसके बाद आगे चलते हैं, इसमें आप लोगों को ये टाइम तो समझ में आ गया होगा, ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर वाला टाइम। चीज़ आती है कि हम ऑडियोज़ अपनी ही वॉइस में भी ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है आपकी वीडियोज़। वीडियोज़ आप बहुत अच्छे से समझते हैं, वीडियोज़ आप यूट्यूब वगैरह से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इनका एक फ़िक्स टाइमिंग करनी बहुत ज़रूरी है। अगर आप फिक्स टाइमिंग नहीं करेंगे तो आप लोग इन्हीं वीडियोज़ के चक्कर में रह जाएंगे, एक ही टॉपिक पे पचास वीडियो देखेंगे और समझेंगे कुछ नहीं। अब बात आती है कार्ड्स के बारे में। तो कार्ड्स के बारे में अभी हम देखेंगे कि हम लोग कार्ड्स कैसे बना सकते हैं। तो कार्ड्स आपका सिंपल वे में अगर आप एक पेज लेते हैं और उसे आ, काट लेते हैं तो एक में आपके ट्वेल्व कार्ड्स बन जाएंगे। कार्ड्स की एक साइड है और कार्ड के कार्ड की दूसरी साइड है। आप लोग एक साइड कुछ लिख लीजिए, अगर आप कोई भी एक लिख लीजिए, जैसे आपने गौतम बुद्ध ही लिख लिया, हमारा अभी टॉपिक हुआ था, मैंने आप लोगों को बताया था कि फाइव सिक्स थ्री क्या था उनका आ, जन्म का, आप लोगों को याद होगा जो मैंने शॉर्टकट आप लोगों को यहाँ पे बताया था। तो एक साइड आपको बुद्ध लिख लेना है, एक तरफ फाइव सिक्स थ्री लिख लेना। तो अगर आप बार बार इन कार्ड्स को करेंगे तो आपका एक बहुत अच्छा कनेक्शन बन जाएगा पर डे। अब कार्ड्स बनाने का एक सही तरीका ये है कि जैसे आप आपने एक टॉपिक कोई सा भी पढ़ा, आप उत्तराखंड के बुग्याल पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो आप लोग बुग्याल पढ़ रहे हैं तो बुग्याल जो भी इजी हैं उनको तो आप लोग छोड़ देंगे, जो आपको टफ लगता है, जैसे आपने बगजी लिख लिया कि बगजी कहाँ पर है, तो इसके पीछे आप लोग चमोली लिख लेंगे। और आ, तो जब आप इसे प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा कनेक्शन बन जाएगा। आप जब पढ़ाई कर रहे हैं, आपका टॉपिक कंप्लीट हो जाता है तो तुरंत आप लोगों को दस से बीस कार्ड बना के रख लेने हैं जो आप लोगों को लगता है कि ये टफ है इस टॉपिक से। हर टॉपिक, जैसे आपने हिस्ट्री का पढ़ा तो हिस्ट्री का आप लोग टॉपिक बना के रख लेंगे। फिर आप लोगों का जियोग्राफी का है, मेरे पास अगर मैं आज की डेट में देखूं तो नाइन थाउजेंड से ऊपर कार्ड्स पड़े हुए हैं। आप लोगों को इससे एक बहुत ही बेहतरीन फ़ायदा ये होगा कि ये जो कार्ड्स आप लोग बनाएंगे डेली, उनको पहले तो आप सेपरेट प्रैक्टिस करेंगे। जब ये सेपरेट प्रैक्टिस हो जाएंगे तो लास्ट में जब आप लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, दस दिन बच जाएंगे, तो आप इनको मिक्स कर देंगे, ये सारे कार्ड्स मिक्स हो जाएंगे, आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज़ का काम करेंगे। बहुत बेहतरीन, आपको कहीं टेस्ट सीरीज़ के लिए जाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी टेस्ट सीरीज़ खुद ही बनाते हुए चल लेंगे और आपके पास सारे सब्जेक्ट के क्या होंगे, कार्ड्स होंगे, आप लोग उन्हें मिक्स कर दीजिए। फिर बाद में आप हिंदी, जियोग्राफी सारे ten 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 cards mix कर दीजिए, अपने लिए आपके सीरीज हो जाएंगी। तो अगर मुझे आज भी कोई तैयारी करनी होती है तो मैं क्या करता हूँ, उन कार्ड्स को निकालता हूँ और अपना सब्जेक्ट वाइज उनको अलग करने के बाद बाद में पंद्रह बीस के दिन के बाद में उन्हें मिक्स कर लेता हूँ। तो ये बहुत ही मतलब अगर आप लोगों को एक चैलेंज की तरह आप लोग इसे लीजिए, अगर आप लोगों को लगता है कि ये कार्ड काम नहीं करता है तो बीस कार्ड बनाइए, सिर्फ आज बीस कार्ड्स बनाना और फिर उनको याद करना या उसके साथ स्टडी करना।
कोई टॉपिक पढ़ना, उसमें से जो आपको टफ लगते हैं उनके लिए ट्वेंटी कार्ड्स बनाइए उन फैक्ट्स के लिए, और फिर उन ट्वेंटी फैक्ट्स को आप लोग पाँच सात बार अगर पढ़ेंगे तो आप लोगों को बहुत अच्छे से वो चीज़ लर्न हो जाएगी। तो इसे आप लोग ज़रूर करना। कार्ड्स अगर आप मेरे साथ तैयारी कर रहे हैं तो इसे स्किप जरूर स्किप मत कीजिएगा। इस इस स्ट्रेटजी को आप लोगों को ज़रूर बनाना है। इतना फोर्स करके इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि ये सक्सेस का राज है आप लोगों के लिए, अगर मैं कहूँ तो। अब बात आती है सोशल साइट्स, आप लोगों को डिस्टर्बेंस होता है तो आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप कम, बस कम से कम रखने हैं, तीन ग्रुप रखिए, बाकी सारे ग्रुप आप लोग हटा दीजिए। अगर आपको लगता है कि आ, उस ग्रुप में इंफॉर्मेशन नहीं आप लोगों को मिल पा रही है, हेल्प नहीं मिल पा रही है, टाइम वेस्ट ज़्यादा हो रहा है, तो आप उस ग्रुप से एग्जिट हो जाइए या हटा दीजिए उस ग्रुप को। सिर्फ तीन ही आपको ग्रुप रखने हैं क्योंकि इन्फॉर्मेशन भी टाइम टू टाइम मिल रही होती है। दूसरा है यूट्यूब। यूट्यूब के आपको सिर्फ तीन ही चैनल सेलेक्ट करने हैं। अब यूट्यूब चैनल सेलेक्ट करने का मैं आप लोगों को एक ट्रिक बताता हूँ। ट्रिक ये है कि अगर उस पर आप देखिए पिछले कुछ दिनों में अगर वीडियोस रेगुलर हैं, रेगुलर अगर उस पर वीडियोस आ रही हैं और एक सीक्वेंस फॉलो हो रहा है, तो आप लोग क्या कीजिए, उन उस चैनल को फोकस कीजिए, उस चैनल को अपने पास रखिए। तो इसी तरह से तीन चैनल आप लोग कर सकते हैं। जैसा कि मैं एक चैनल अभी देखा मैंने कुछ दिन पहले, उसकी काफ़ी सारे वीडियोस देखी, स्टडी विद योगेश, तो मुझे लगता है कि जो योगेश सर हैं वो अच्छा कर रहे हैं और एक सीक्वेंस में आप लोगों को पढ़ा भी रहे हैं, तो अच्छा है। अगर आपको इस तरह का कोई चैनल हेल्प करता है तो आप लोगों को उस चैनल को ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए। तीसरा चैनल आप सेलेक्ट कर सकते हैं, वो मैंने खाली एग्जाम्पल के लिए आपको बताया है कि अगर अब ये होता है कि हर किसी को हर टीचर का मेथड पसंद नहीं आता है, कुछ लोगों को मेरा मेथड भी पसंद नहीं आता होगा, तो वो लोग आ, उसको मेरे चैनल को स्किप कर सकते हैं। अगर उन्हें किसी और का चैनल पसंद आता है तो थ्री चैनल्स उनको लीजिए, उससे ज़्यादा मत रखिए, चार मत कीजिए, पाँच मत कीजिए, सिर्फ तीन ही आपको यूट्यूब चैनल अपने लिए सेलेक्ट कर लेने हैं। और अगर आप प्लेलिस्ट बना पाते हैं अपने लिए सब्जेक्ट वाइज, तो एक प्लेलिस्ट ज़रूर बना लीजिए, patwari लेखपाल करके एक प्लेलिस्ट बनाइए अपने लिए, ठीक है। देखिए यूट्यूब पे एक फंक्शन अगर आप लोगों को नहीं पता तो एक फंक्शन होता है कि आप अगर जाएंगे अपने चैनल पे, अपने आईडी पे, तो आप प्लेलिस्ट कर सकते हैं, उसको प्लेलिस्ट ऐड कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी वीडियो में, वीडियो के नीचे एक प्लस का आइकन होता है, उस आइकन पे अगर आप क्लिक करेंगे तो वो बोलेगा ये ऐड का होता है, तो वो आपको पूछेगा प्लेलिस्ट। प्लेलिस्ट का नाम आप patwari लेखपाल कर लीजिए, patwari लेखपाल कर लीजिए और UKPSC कर लीजिए, ठीक है।
और उसको ऐड करते जाइए। अपनी जितनी वीडियोस हैं वहाँ ऐड करती जाइए, तो आपके जितने इंपॉर्टेंट वीडियोस होंगी वो एक प्लेलिस्ट में आप लोगों को मिल जाएंगी। तो आपके लिए एक कोर्स की तरह काम करेगा। कुछ टाइम के बाद, थर्टी फोर्टी डेज़ के बाद आप लोग बहुत अच्छे से रिवीजन कर सकते हैं। हाँ, नो नोटिफिकेशन मैंने यहाँ पे लिखा है। नो नोटिफिकेशन का मतलब होगा कि आप यूट्यूब, व्हाट्सएप या कोई भी नोटिफिकेशन अगर आपके फ़ोन में आता है तो उन सभी को बंद कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे आ जाते हैं नो फन। नो फन मेरा एक स्ट्रैटेजी के तहत होता है, वो ये है कि आप लोगों को कई कई बार लोग कहते हैं कि तैयारी के बीच बीच में आप लोगों को म्यूज़िक सुन लेना चाहिए, घूमने निकल जाना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, पाँच मिनट घूम लो, दस मिनट घूम लो। मैं कहता हूँ कि इस तरह से आ, ये सारी चीज़ें मेरे हिसाब से बकवास हैं। आपको आ, ये तो इसी तरह से हो गया कि आप युद्ध में हैं और युद्ध के बीच में आप आ, ये सोच रहे हैं कि मैं थोड़ा डांस गाना सुन के आ जाता हूँ, ऐसा नहीं चलेगा। हाँ, मैं आप लोगों को कहूँगा कि एक बार सक्सेस हो जाइए तो दस हज़ार का एक डीजे लीजिए और घर में दस दिन तक नाचते रहिए, अपना रूम क्लोज कीजिए और खूब नाचिए, खूब गाइए, लेकिन तैयारी के बीच में नहीं। अगर इस इसमें एक ट्रिक और आप लोगों को बता दूं कि जैसे आ, हम क्या करते हैं, इन केस मुझे कोई काम पड़ जाता है, मुझे कहीं जाना पड़ गया, आ, मैं स्टडी कर रहा था, मुझे मुझे स्टडी करनी थी और स्टडी करने के लिए मैं बैठा ही था, मैं एक टॉपिक पढ़ रहा था हिस्ट्री का, अचानक से फैमिली वालों ने कहा कि जाके सब्जी लेके आओ, ठीक है। अब मेरा मूड ख़राब हो जाएगा, मैं सोचूंगा अरे यार अब मैं अच्छा खासा पढ़ाई चल रही थी और मुझे अब जाना पड़ेगा। तो आप लोगों को करना क्या है कि जब आप स्टडी से उठोगे तो अपना फोकस इसी हिस्ट्री वाले टॉपिक पे रखिए। सब्जी लेने जाइए, मीन्स ज़रूरी नहीं कि सब्जी लेने जा रहे हो, अगर आप कहीं मार्केट पे किसी काम तक जा रहे हैं तो उस हिस्ट्री का टॉपिक जो आपने पढ़ा हुआ है उसी को माइंड में रिवाइज करते हुए वहाँ तक जाइए और फिर वहाँ से वापस आइए। काम भी हो जाएगा, आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आपकी जो स्टडी है उसमें ब्रेक नहीं आएगा और आप इसे इंजॉय करोगे। तो ये कुछ ट्रिक्स हैं जिससे कि आप फ्रस्ट्रेशन को क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। जैसे कि कोई हाउस वाइफ है या किसी को काम करना है, मैं यूजुअली जब मेरा एलटी था या लेक्चरर था तो हम मैं खुद अपना तीन टाइम का जो मील थी, खाना था, उसे खुद पकाया करता था। तो अब इसमें मुझे पता है कि इस जो थ्री टाइम की मील है और आपको डिशेस करनी है या you have to do your dishes, तो आपको क्या करना है कि इसमें कम से कम दो घंटे आप लोगों के इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो मैं इसको कैसे यूज काउंटर करता था इस टाइम को, उसके लिए सबसे बढ़िया वेपन है आपका ब्लूटूथ। आप लोग क्या कीजिए, अपने पास एक ब्लूटूथ आ जाते हैं दो सौ चार सौ रुपये में, एक ब्लूटूथ डिवाइस ज़रूर ले लीजिए, जिससे कि आप हो सके तो छोटा अगर स्पीकर अगर आप लोग ले लें तो वो बढ़िया रहता है। क्यों? क्योंकि जब आप मॉर्निंग में आप जैसे वॉशरूम जाएंगे, ओके, आप ब्रश करेंगे, आप उसके बाद नहाएंगे, तो आप अपनी जो बाथरूम है, बाथरूम की खिड़की पर वो ब्लूटूथ कनेक्ट कर लीजिए अपने फ़ोन से और अपने लिए जो 10 से 15 लेसन सेलेक्ट कर लीजिए यूट्यूब से और उनको कॉन्टिन्यूसली सुनिए इस टाइम पे, क्योंकि यहाँ पे आपके 30 मिनट आप लोगों के वेस्ट हो रहे हैं ना इसमें, तो आप ये 30 मिनट बहुत अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। और डेली एक फ्रेशनेस भी आ जाती है, मीन्स आप खाली पढ़ नहीं रहे हैं। मैंने कहा ना कि आप लोगों को एक डाइवर्स बना लेना है, अपनी स्टडी को डाइवर्स कर लेना है, अलग-अलग तरीके को अपनाइए और ख़ुद को 24 घंटे बस सिर्फ पढ़ाई में आप लोग इंगेज रखेंगे। तो ये 24 घंटे इंगेज कैसे रहेंगे? जब आप इसे डाइवर्स करेंगे। आप सिर्फ बुक रीडिंग को या लिखने को क्या करेंगे, अपना तैयारी का जरिया बनाएंगे तो आप खुद ही बोर हो जाएंगे कुछ टाइम बाद। तो आपको डाइवर्स इसे रखना है। तो डाइवर्स रखने के लिए हमें हर चीज़ यूज़ करनी है। हमें ऑडियो यूज करना है, हमें वीडियो यूज करना है, हमें मैप्स यूज करने हैं, हमें ब्लूटूथ अपना यूज करना है। उसके साथ में आप ऑडियो वीडियो को सुन सकते हैं। अपना लंच, ब्रेकफास्ट और डिनर आप लोगों को क्या करना है, इस टाइम को आपको बहुत अच्छे से मैनेज करना है। उसके अलावा मैंने कहा आपको कि कोई फ़न नहीं, ठीक है। ये देखिए सबसे बढ़िया जो तैयारी के टाइम पे मूड फ्रेश होता है ना, आप लोग भी रिलेट कर पाएंगे जो लोग तैयारी करेंगे। अगर आपका कोई टॉपिक क्लियर हो गया ना बहुत अच्छे से, तो उससे ज़्यादा मज़ा किसी चीज़ में नहीं आता। तो जब आप हंड्रेड परसेंट अपनी तैयारी को देंगे, हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट, तो ये क्लियर होंगे आपके और आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा तैयारी में। तो आप लोगों को सारी चीज़ें जैसे कार्ड्स हो गया, तो ये अपने दिमाग में बैठाइए कि आप, आपको ये सारे हथियार कहाँ कहाँ यूज़ करने हैं, कहाँ कहाँ आप अपने टाइम को, जहाँ टाइम किल हो रहा है आपका, आप खाना पकाते हैं तीन टाइम, आप स्टडी कर सकते हैं उस तीन टाइम के ड्यूरेशन में, आप कहीं जा रहे हैं तो आप ऑडियो वीडियो यूज़ कर सकते हैं। अपनी वॉइस में ऑडियो ज़रूर रिकॉर्ड करने की आदत डालिए और उन्हें याद करने की आदत डालिए। तो इस तरह से आप लोग बहुत अच्छे से अपना टाइम कम से कम तीन घंटे बढ़ा पाएंगे। और मैंने जैसा कहा कि सबसे ज़्यादा मज़ा जो आता है वो तभी आता है जब तैयारी, गाना सुन के आपका मूड फ्रेश नहीं होगा, बाहर जाके आपका मूड फ्रेश नहीं होगा। जब आप घर से बाहर को निकलेंगे ना कि चलो यार थोड़ा घूम के आता हूँ, दोस्त से बात करके आता हूँ, फ्रेश हो लेता हूँ, तो उसी टाइम आपको तैयारी वापस आपको टेंशन देना शुरू कर लेगी। उससे बेहतर है हम वहीं लगे रहें, अपना चेंज कर लें, उस टाइम हम कार्ड्स बना लें, अपनी वॉइस में उस टॉपिक को रिकॉर्ड कर लें, उसी से हम कुछ अपने शॉर्टकट्स ज़रूर बनाइए। कुछ लोग देखिए, कुछ लोग शॉर्टकट पे ही टिके हुए हैं, कुछ मैप्स पे ही टिके हुए हैं, कुछ स्पीड रीडिंग पे ही टिके हुए हैं, कुछ कार्ड्स पे टिके हैं। नहीं, हमें ये सब कुछ यूज करना है, हर हथियार यूज करना है। अब देखना है कि मेरा टाइम कहाँ इंक्रीज हो सकता है। तो अगर आप इस सारे को यूज करेंगे तो आपका तीन से चार घंटे आपकी स्टडी, अगर आप अभी छः घंटे पढ़ रहे हैं तो आपका दस घंटे वो ऑटोमेटिकली बन जाएगा। तो इस तरह से आप लोग तैयारी कीजिए, बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए। आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and all the best.